दोस्तों, टाटा नैनो गाड़ी कैसी है और 2024 में क्या पुरानी टाटा नैनो खरीद सकते हैं, आज इसी के बारे में हम बात करेंगे। छोटा सा वीडियो रहेगा, आपको मजा आने वाला है। अगर आप टाटा नैनो खरीदने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल छोड़ के मत जाना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहली बात तो है दोस्तों, टाटा नैनो एक हल्की सी गाड़ी है, छोटी सी गाड़ी है और कम वेट की गाड़ी है, तो माइलेज भी बढ़िया देगी क्योंकि वजन कम है, इंजन उसमें छोटा है, 624 सीसी का इंजन है, टू सिलेंडर इंजन है केवल, तो माइलेज उसका आराम से 24-25 का आपको मिल जाएगा petrol पे। दूसरी उसका प्लस पॉइंट है कि गाड़ी ऊंची है, अंदर सीटिंग बढ़िया है, तो वेगनार की तरह है अंदर से, तो जैसे वेगनार में बैठने पे आदमी कंफर्ट होकर बैठता है, घुटनों में दर्द नहीं होता, वैसे ही नैनो में काफ़ी आपको स्पेस मिलेगा और आराम से बैठ के आप लंबा सफ़र करेंगे तब भी थकेंगे नहीं। तीसरा उसका प्लस पॉइंट है कि गाड़ी बिल्कुल छोटी है, सस्ती रेट में आपको मिल जाएगी। अगर आप मार्केट में ट्राई करोगे चार पाँच साल पुरानी गाड़ी भी, तो भी आपको चालीस हज़ार पचास हज़ार के अराउंड आराम से मिल जाएगी चार पाँच साल पुरानी गाड़ी। चौथी बात सबसे बढ़िया उसकी मुझे लगी वो है कि उसमें एसी वर्क करता है, बहुत बढ़िया एसी चलेगा। उसके एसी में आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि कमज़ोर एसी है, बहुत बढ़िया कूल करेगी और मस्त गाड़ी है। इसके अलावा उसका एक और जो पॉइंट है वो ये है कि जो स्पीड है वो आराम से सत्तर पिचहत्तर तक चल जाती है, सत्तर पिचहत्तर तक आराम से चल जाएगी। और उस गाड़ी के हिसाब से आपको पावर भी खूब बढ़िया महसूस होगी, बढ़िया लगेगा आपको। जिस हिसाब से गाड़ी की साइज है उस हिसाब से खूब भागती है, तो उसको चलाने में भी बहुत मज़ा आता है। और उसकी एक और बात, उसका इंजन पीछे की तरफ है, तो आगे बैठने वालों को तो बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी इंजन की, लेकिन जो नैनो के पीछे जो भी चल रहा होगा रोड पे उसको थोड़ी आवाज़ आएगी उसके इंजन की। तो ये सब उसके प्लस पॉइंट है। और कुछ उसके माइनस पॉइंट भी है। उसके माइनस पॉइंट ये है कि गाड़ी बहुत ज़्यादा हल्की है, तो उसको एकदम से आप काट नहीं सकते। अगर रोड पे अचानक काट दोगे तो पलटी खाने का बहुत खतरा रहता है। और सेफ्टी फीचर भी बहुत ज़्यादा कम है, उसको आपको आराम से ही चलाना होगा क्योंकि कहीं भी ठुक जाएगी तो बहुत ज़्यादा डैमेज होगी, क्योंकि हल्की फुल्की गाड़ी है। 615 किलो वजन है केवल उसका, एक बच्ची सी गाड़ी है, कहीं भी उठा के आप रख दो। पार्क भी अगर आप करोगे तो आपको छोटी सी जगह चाहिए, आठ बाई आठ की एक छोटी सी जगह है, वहाँ पे भी पार्क हो जाएगी। जितने में एक मोटरसाइकिल पार्क करते हैं अपन, उतनी ही जगह उसको पार्क करने के लिए चाहिए। चाहे तो आप अपने ऐसे हाथों में उठा के भी उसको रख सकते हैं, छोटी सी बच्ची है वो, टाटा की तरफ से बनाई हुई, तो ये ले सकते हैं। लेकिन ये है सर्दी गर्मी बरसात सबसे आपको बचाएगी। छोटी फैमिली और सस्ते बजट की अगर गाड़ी चाहिए आपको, जो फोर व्हीलर हो, सर्दी गर्मी बरसात से आपको बचाए, तो नैनो की तरफ आप जा सकते हैं। अगर आप 2024 में ले रहे हैं तो आपको बढ़िया कंडीशन की पाँच छः साल पुरानी नैनो आराम से मिल जाएगी, चालीस पैंतालीस हज़ार या कई बार तीस पैंतीस तक भी मिल जाती है, कंडीशन पे डिपेंड है।
तो टाटा नैनो आप ले सकते हैं बेफिक्र होके। बाकी उसमें सर्विस से रिलेटेड कोई इशू नहीं आएगा, उसका पंद्रह सोलह सौ में सर्विस हो जाएगी, कोई खर्चा नहीं है, लो मेंटेनेंस गाड़ी है, आराम से बढ़िया संभाल के रखो, अच्छी तरह उसकी मालिश करो और संभाल के रखो, तो कोई भी आपको धोखा नहीं देगी, बढ़िया मेंबर रहेगी आपकी फैमिली की वो भी, और आपको हमेशा खुश रखेगी। और कोई ऐसा कोई इंजन से रिलेटेड कोई भी उसमें इशू नहीं है कि परेशान करेगी, कोई कभी क्या कभी क्या खराबी हो रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आगे उसमें पावर विंडो और पीछे चक्री आती है, तो टाटा नैनो लेने की सोच रहे हो तो ले सकते हो। और फ्यूल का आपको मैंने बता ही दिया कि चौबीस पच्चीस का माइलेज देगी, तो चलाने में बहुत मज़ा आएगा, खूब इंजॉय करोगे फैमिली के साथ। और ज़्यादा तेज़ स्पीड है नहीं उसकी, तो ऐसे भी खतरा कम ही है। और टाटा नैनो ले लो और मज़े करो। चलिए आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम।